हेलो एवरीवन गाइज, किसी व्यूअर ने रिक्वेस्ट किया है कि सर infinitive और gerund में फ़र्क क्या होता है। तो इतना आसान भी नहीं है फ़र्क को समझना, कोशिश करते हैं गाइज, चलिए शुरू करते हैं। देखिए infinitive and gerund, अब इससे पहले आपको इस तरीके से समझाना होगा कि जब हम किसी सेंटेंस की बात करते हैं, थोड़ा डिटेल्ड वीडियो है तो आराम से समझिए। सेंटेंस की बात करते हैं तो सबको पता है कि सेंटेंस में एक सब्जेक्ट होता है, ठीक है, एक वर्ब होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है। यही कहानी है किसी भी सेंटेंस की, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। कहीं कहीं पर ऐसा होगा कि सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा और ऑब्जेक्ट ना होकर के आपने सुना होगा कि कॉम्प्लीमेंट होते हैं, you know, सुना होगा। तो ये भी स्टाइल है, ओके, यानी कि सब्जेक्ट तो होगा होगा। कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि सब्जेक्ट होगा और सिर्फ वर्ब होगा, कोई ऑब्जेक्ट भी नहीं होता है, ठीक है, ऐसा भी होता है। यही आपका सेंटेंस का एक स्ट्रक्चर है। अब है कि infinitive और gerund क्या है आखिर, तो आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट पर बहुत ध्यान देना होगा दोस्तों। तो अब हम बात करते हैं सब्जेक्ट की। देखिए सब्जेक्ट का मतलब है कि हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो सब हमारा सब्जेक्ट है। अगर मैं टेबल कहता हूं तो टेबल भी एक सब्जेक्ट है, अगर मैं नाइफ कहता हूं नाइफ भी एक सब्जेक्ट है, अगर मैं ही कहता हूं ये भी एक सब्जेक्ट है, शी कहता हूं ये भी एक सब्जेक्ट है, अगर मैं कंप्यूटर कहता हूं ये भी एक सब्जेक्ट है। हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं सब सब्जेक्ट है, ये भी क्लियर है। हम लोग सब्जेक्ट जब लिखते हैं सेंटेंस में तो अधिकतर हम क्या बोलते हैं, या तो हमारे नजरों में ये सब्जेक्ट होता है आई, वी, यू, दे, जो भी प्लूरल उठा लीजिए, या ही, she, it, कोई भी नाम सिंगुलर में उठा लीजिए। स्पोकन इंग्लिश हो चाहे ट्रांसलेशन हो, यही सब्जेक्ट हम ज्यादातर देखते हैं। न्यूज़पेपर में जब जाते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, उसमें सब्जेक्ट्स हमें बड़े नजर आते हैं। हमें ऐसे नजर आता है कि <clears throat> the girl wearing white white sari sari was standing there, इस तरीके से अगर लिखा हुआ है तो वहां पे आपको इतने बड़े सब्जेक्ट दिखाई देते हैं ना, कितना बड़ा आपका सब्जेक्ट है। यही होता है सब्जेक्ट, ठीक है, ये सबको पता है। अभी भी बात है कि infinitive और gerund क्या काम कर रहे हैं। तो गाइस जिस तरीके से अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि दिस टेबल is broken, यह टेबल टूटा हुआ है, तो आपका जैसे टेबल एक सब्जेक्ट है, है ना। अगर मैं कहता हूं कि ही is dancing, वो नाच रहा है, ये ही एक सब्जेक्ट है। उसी तरीके से आपको सब्जेक्ट दो और तरीकों से दिखाई दे सकते हैं। जैसे आपका दुनिया का कोई भी आइटम सब्जेक्ट है ना, ही, she, it हो गया, टेबल, कुर्सी, अलमीरा, तो दो तरीके और है सब्जेक्ट रखने के लिए। एक तरीका है जिसमें टू होगा और टू के बगल में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी। जैसे ऐसा लिखा होगा टू कुक, ऐसा लिखा होगा। अब इस टू कुक को हम क्या समझ रहे हैं? इस टू कुक को हम एक सब्जेक्ट मान करके चल रहे हैं। ठीक है, मैं यहां पर बोल देता हूं सब्जेक्ट। ठीक है, <clears throat> subject जो होता है, हम जिसके बारे में बात करते हैं वो सब्जेक्ट होता है। सब्जेक्ट वैसे कौन-कौन बन सकता है? तो सब्जेक्ट दुनिया का कोई भी आइटम जो कि नाउन है, हर आइटम तो नाउन है, कुछ भी जिसका नाम ले लो नाउन है, नाउन हो सकता है। नहीं तो आपने ही she it जो सुना है वो क्या होते हैं? प्रोनाउन होते हैं, यही होते हैं सब्जेक्ट। तो अगर मैं इस टू में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा दूंगा तो ये क्या बन जाएगा? ऑफ कोर्स ये नाउन बन जाएगा। तो इतना भी क्लियर हो रहा है। तो यानी कि ये जो infinitive है, टू के साथ जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है ये infinitive है, नाउन बन गया। ये नाउन बन गया तो काम अभी क्या कर रहा है? एक सब्जेक्ट की जगह पर आ जाएगा। जैसे अगर मैं यहां पर कहता हूं टू कुक, अब ये एक सब्जेक्ट, इसके बगल में एक वर्ब लगाऊंगा। मैंने कहा कि टू कुक is difficult, अगर मैंने ऐसा बोल दिया, इज मेरा क्या है? वर्ब है। तो इस वर्ब से पहले सब्जेक्ट ही तो होता है ना। तो यहां पर टू कुक क्या है? एक सब्जेक्ट का काम कर रहा है। ये टू कुक एक infinitive है। तो इतना तो पता चल रहा है कि infinitive का इस्तेमाल हम एक सब्जेक्ट की जगह रखकर कर सकते हैं। जरूरत इसकी क्यों पड़ती है? अगर मैं यहां पर क-, बोल दूं कि it is difficult, difficult, अब यहां पर इज मेरा वर्ब है, इट क्या है? इट एक सब्जेक्ट है। तो जैसे मैं किसी की तरफ इशारा करके बोल रहा हूं कि it is difficult, उसी तरीके से मैं ये भी कह सकता हूं कि कोई एक्शन को परफॉर्म करना मुश्किल है, जैसे कि टू कुक यानी कि खाना पकाना मुश्किल है। तो कई बार आपको ऐसे सब्जेक्ट्स की जरूरत पड़ती है, मैं बार-बार कह रहा हूं, ऐसे सब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है जो हम किसी एक्शन को दिखाते हैं, जैसे कि खाना पकाना, धोना, उ-, उठना, बैठना, ये सब ना एक्शन वाले हैं और इनको मुझे सब्जेक्ट की तरह दिखाना है। अगर मुझे ऐसा दिखाना है कि, अ, तैरना आसान नहीं है, तो तैरना तो एक एक्शन है ना। अगर मैं बोल-, बोलूं कि, अ, एलमीरा, तो एलमीरा एक एक्शन नहीं है, ये एक चीज है, और ये भी एक ना, हम इसको सब्जेक्ट की तरह यूज कर रहे हैं कि एलमीरा is beautiful. उसी तरीके से मैं बोलूं कि तैरना, अभी तैरना को मुझे सब्जेक्ट बनाना है, लेकिन तैरना एक एक्शन है। तो जब भी एक्शन सब्जेक्ट बनने लगे तो हमारे पास दो ऑप्शंस है, या तो infinitive का सहारा लेते हैं या gerund का सहारा लेते हैं। तो मैं कहता हूं कि तैरना, तो मैं अगर सिर्फ infinitive का सहारा लूं तो मुझे टू लगाना होगा। तैरने की अंग्रेजी स्विम होती है तो मुझे टू स्विम बोलना होगा। तैरना आसान नहीं है, to swim is not easy. यहां तक कोई दिक्कत नहीं, सबको पता है कि सब्जेक्ट बन रहा है, ठीक है। सेम काम हमारा gerund करता है, एकदम सेम काम, इसमें कोई फर्क नहीं है। gerund का मतलब क्या होता है? एक वर्ब होगा, जैसे आपने स्विम एक वर्ब देखा, स्विम से पहले वहां टू लगा हुआ था, यहां वर्ब में ही आईएनजी लग जाता है तो स्विमिंग हो जाता है। मैं इसी को बोलता कि तैरना आसान नहीं है, तो मैं चाहता तो ऐसे भी कह सकता था कि स्विमिंग is not easy.
यहां भी इज हमारा वर्ब है, वर्ब से पहले क्या चाहिए था? हमें एक सब्जेक्ट चाहिए था। सब्जेक्ट हमारा दुनिया का कोई भी चीज जो नाउन है सब सब्जेक्ट है, ही she it pronoun सारे सब्जेक्ट है, प्लस जो क्रिया वाले जो शब्द है उनको भी हम सब्जेक्ट बना सकते हैं, या तो आईएनजी लगा दीजिए। तो स्विम में आईएनजी लगाया तो स्विमिंग हो गया, तैरना आसान नहीं है। और नहीं तो आप टू लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कर दीजिए, टू स्विम, वो भी हमारा सब्जेक्ट हो गया। तो इससे तो ये पता चल गया कि infinitive और gerund सब्जेक्ट की जगह रखे जा सकते हैं, दोनों यहां पर सेम काम करते हैं, यहां तक कोई फर्क नहीं। जिन्होंने पूछा है ना कि क्या फर्क है, यहां तक कोई फर्क नहीं, आप कैसे भी कह सकते हैं। जैसे एक दो और एग्जांपल देखते हैं, फिर मैं आपको फर्क बताऊंगा। अगर मैं कहता हूं कि, um, to, to talk to an unknown girl is not good. अब यहां पर मैं कह रहा हूं कि टू टॉक, हम बात करें टू टॉक यानी कि बात करना, बात करना किससे बात करना, तो किसी अनजान लड़की से। तो हमारा सब्जेक्ट ये है, ये अनजान लड़की सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट तो हमारा ये है टू टॉक। तो टू टॉक infinitive है, ये सब्जेक्ट है, यानी कि बात करना, ये इज किसके लिए आया है, ये इस टॉक के लिए आया है कि to talk is not good, बात करना आसान नहीं है। मैं ऐसे भी कह सकता था talking, talking to an unknown girl is not good. एक मिनट, गुड। यहां भी इज हमारा क्या है, वर्ब है, और टॉकिंग क्या है, हमारा सब्जेक्ट है। ये इज किसके लिए आया है, टॉकिंग के लिए आया है। यहां भी कोई फर्क नहीं है। यानी कि जब जब हम किसी एक्शन वाले सब्जेक्ट की चाहत रखेंगे तो हमारे सामने दो चीजें आ जाएंगी खुलकर, एक है टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और एक है वर्ब में ही आईएनजी लगा दो। ये हमारे ऊपर है कि हम किसको अपनाते हैं, किसकी प्रैक्टिस हमारी ज्यादा है। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब दिक्कत यहां पर आएगी, आपको देख लेते हैं। दिक्कत आती है कि जब हम इन्हीं शब्दों को ऑब्जेक्ट की जगह पर रखते हैं, ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है, अगर मैं ऐसे बोलूं, एक मिनट, अगर मैं बोलूं कि, अ, I will break this chair, इसकी हिंदी बताइए, मैं इस कुर्सी को तोड़ दूंगा। ये आई क्या है, सब्जेक्ट है, विल तो हेल्पिंग वर्ब है, ब्रेक क्या है, मेन वर्ब है, मैं तोड़ दूंगा, I will break. आप इस वर्ब से पूछिए मैं क्या तोड़ूंगा या मैं किसको तोड़ूंगा, तो मैं क्या तोड़ दूंगा, तो चेयर को तोड़ दूंगा। यानी कि ब्रेक तोड़ने का काम किस पर होगा, चेयर पर होगा। ये चेयर क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। अगर मैं ऐसे बोलता हूं I will beat, beat my friend, मैं पीटूँगा तो पीट, पीटना एक एक्शन है। मैं किसको पीटूँगा? तो अपने फ्रेंड को पीटूँगा। तो ये जो मेरा फ्रेंड है ये ऑब्जेक्ट हो गया। तो जैसे हम सब्जेक्ट में किसी भी नाउन को सब्जेक्ट बनाते थे, ही she it's को उठाकर सब्जेक्ट बनाते थे, उसी तरीके से हम ऑब्जेक्ट में भी किसी भी नाउन को ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। और ये जो ही she it है ना, इसका हिम हर देम करके ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। जैसे मैं बोलूं कि I will beat him, अभी हिम क्या है? ये एक ऑब्जेक्ट है। ही रहेगा तो सब्जेक्ट, हिम रहेगा तो ऑब्जेक्ट। तो इससे ये पता चल रहा है कि हम नाउन प्रोनाउन को सब्जेक्ट भी बनाते हैं और उसी नाउन प्रोनाउन को हम ऑब्जेक्ट भी बनाते हैं। प्रोनाउन को थोड़ा सा हम ही का हिम कर देते हैं, शी का हर कर देते हैं, ये करना पड़ेगा, ठीक है। ऑब्जेक्ट हमें चाहिए, लेकिन जिस तरीके से हमने टू प्लस we one को सब्जेक्ट बनाया था कि भाई to, to cook, to cook is not easy, हम, हमने ऐसा बनाया था। फिर हमने I N G करके बनाया था कि कुकिंग इज नॉट ईजी। अब तक तो ये सब्जेक्ट है, टू कुक एक सब्जेक्ट है, कुकिंग एक सब्जेक्ट है। क्या हम इसको ऑब्जेक्ट की जगह रख सकते हैं कि नहीं रख सकते हैं? ओके, इसी का हमारा खेल है गाइस। अब है कि हम ऑब्जेक्ट की जगह रखेंगे तो हमें कुछ वर्ब्स का पालन करना होगा। ये एक list आती है, यही एक डिफरेंस है। जिन्होंने डिफरेंस पूछा है वो देख लीजिए। ऑब्जेक्ट की जगह आप टू लगाएँगे या आप gerund लगाएँगे, ये तय आप नहीं करेंगे, ये तय कुछ शब्द करेंगे, कुछ वर्ब्स करेंगे, कुछ एडजेक्टिव्स करेंगे। उसकी list आपको आनी चाहिए। इसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता, वो आपको रटना पड़ेगा। थोड़ा बहुत लॉजिक बता सकता हूं। जैसे <clears throat> कुछ वर्ब्स होते हैं, जैसे अगर मैं एक वर्ब का नाम लेता हूं वांट, वांट एक वर्ब है। अब मैं कहता हूं कि I want, आई मेरा सब्जेक्ट है, वांट क्या है? वर्ब है। तो इस वर्ब के बाद एक ऑब्जेक्ट चाहिए ना। अगर मैं कहता हूं कि I want a mobile, mobile मेरा ऑब्जेक्ट है, तो जिस तरीके से मोबाइल एक ऑब्जेक्ट का काम करता है, उसी तरीके से टू प्लस वी वन भी ऑब्जेक्ट का काम कर सकता है। तो अगर मैं यहां पर टू लगा दूं, I want के बाद मैं एक टू लगा दूं और मैं कोई भी वी वन लगा दूं, जैसे मैं यहां पर, अ, डांस कर दूं, टू प्लस डांस हमारा वर्ब है, तो आई मैं वांट चाहता हूं, क्या चाहता हूं? टू डांस। जैसे I want a mobile, उसी तरीके से I want to dance. यहाँ टू डांस एक ऑब्जेक्ट है, ये टू डांस एक ऑब्जेक्ट है, infinitive है, ये ऑब्जेक्ट है ये। जैसे मोबाइल एक ऑब्जेक्ट है, वैसे टू डांस एक ऑब्जेक्ट है, एक नाउन का काम कर रहा है। तो ये मैंने यहां पर टू डांस लगाया, मैंने ऐसा क्यों नहीं लगाया कि I want dancing? Dancing भी तो ऑब्जेक्ट ही है ना।
बार बार कह रहा हूं, वर्ब में हम आईएनजी लगा के जब GERUND बनाते हैं वो नाउन बनता है, तो नाउन सब्जेक्ट भी बन सकता है और ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। तो हमारा infinitive सब्जेक्ट बना, ओके, infinitive हमारा GERUND हमारा सब्जेक्ट बना, ओके था। लेकिन अभी आप वांट के बाद टू डांस देख रहे हैं ऑब्जेक्ट के रूप में, तो क्या डांसिंग हम नहीं कर सकते हैं? यही अंतर है। ये करने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि अच्छा ये जो वर्ब है ना, इसके साथ भैया infinitive फिट बैठता है, और ये जो वर्ब है ना, इसके साथ भैया GERUND फिट बैठता है एक ऑब्जेक्ट के रूप में। हम दोनों को ऐसे ही आंख बंद करके नहीं लगा सकते, यही अंतर है। पहला अंतर यह है, ठीक है। तो इसकी एक list है, क्या list है देख लेते हैं, देख लीजिएगा इस। यहां लिखा है कि list ऑफ वर्ब्स, ऐसे वर्ब्स हैं, वर्ब्स मतलब ऐसे वो एक्शन है अट्रैक्ट infinitive, जो infinitive को अट्रैक्ट करते हैं। इन शब्दों के बाद आपको infinitive लगाना ही लगाना चाहिए। फिर कुछ ऐसे वर्ब्स आएंगे जिनके बाद आपको GERUND ही लगाना है, और कुछ ऐसे वर्ब्स आएंगे जिनके साथ आप GERUND लगाएंगे तो मतलब कुछ और हो जाएगा, और उसी वर्ब के साथ अगर आप infinitive लगा देंगे तो मतलब कुछ और बदल जाएगा। और कुछ ऐसे वर्ब्स आएंगे जो आपको कंफ्यूज कर देंगे कि पता नहीं क्या लगा, आपको दोनों लगाने का मन करेगा। इसीलिए इतना आसान टॉपिक नहीं है, बट जितना हो सकता है कीजिए। जैसे कि यहां पर एडवाइस लिखा हुआ है, ओके। अब एडवाइस के बाद जब भी आपको एक्शन वाला ऑब्जेक्ट लगाने की नौबत आए तो आप GERUND ना लगा करके infinitive की तरफ जाएंगे। फोर्स है, infinitive की तरफ जाएंगे। परसुएड है, परसुएड मतलब मनाना। इसके बाद अगर आपको मन करे, जब जरूरत पड़े कि मुझे यार कोई ऑब्जेक्ट लगाना है वो भी एक्शन वाला, तो आपको infinitive की तरफ जाना है, टू प्लस we one की तरफ जाना है। कैसे देख लेते हैं, पूरी list देख लीजिएगा। ऐसे एडवाइस को मैंने उठाया, यहां पर लिखा है कि she advised मी, उसने मुझे एडवाइस दिया। अब इसके बाद अगर मुझे दिखाना है, पर्पस दिखाना है, एडवाइस दिया, क्या करने का एडवाइस दिया, उस पर्पस को दिखाने के लिए मैं यहां पर टू लगाऊंगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ये जो टू लर्न आप देख रहे हैं ये infinitive है, यही वो infinitive है। तो आपको इसीलिए list होता है कि जब भी एडवाइस्ड आएगा तो एडवाइस्ड के बाद अगर आपको कोई ऑब्जेक्ट लगाना है, इसे मी वगैरह तो लगेगा ही, इसके बाद अगर आपको कुछ लगाना है तो आप टू लगा सकते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म साथ में लगा सकते हैं, आप डायरेक्ट आईएनजी नहीं लगा सकते। She advised me to learn English, ये है आपका, यानी कि उसने मुझे एडवाइस किया क्या करने के लिए, पर्पस क्या था, अंग्रेजी सीखने के लिए, यानी कि आप इसको पर्पस मान लीजिए। पर्पस को दिखाने के लिए infinitive का सहारा लेना पड़ता है और वो पर्पस तक पहुंचने के लिए इन सारे वर्ब्स की जरूरत पड़ती है। जैसे I will not force you, मैं आपको फोर्स नहीं करूंगा। क्या करने के लिए फोर्स नहीं करूंगा, पर्पस क्या है? टू कम हेयर, यहां आने के लिए मैं फोर्स नहीं करूंगा। तो जो टू कम आप देख रहे हैं ये infinitive है। तो infinitive का मतलब ये होता है कि एक्शन, जो आपका काम है ना, एक्शन नॉट डन येट, अभी काम पूरा नहीं हुआ है। infinitive का मतलब कि काम पूरा हुआ नहीं है, अभी होना बाकी है। तो इससे ये पता चल जाता है। कोई बंदा कह रहा है कि I will not force you to come here, मतलब आप आए नहीं हो और मैं आपको फोर्स भी नहीं करूंगा कि आप यहां आ जाओ फ्यूचर में, अब तक आप मेरे पास आए नहीं हो, and I will not force you to come. हम ये नहीं कह सकते कि I will not force you coming here, हम ऐसे आईएनजी नहीं लगाएंगे। तो इन list को आप ध्यान रखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि भैया मुझे यहाँ infinitive ही लगाना है, gerund नहीं लगाना है। देख लीजिए, जैसे परसुएड एक वर्ड है, तो यहां लिखा है कि आई परसुएडेड हर, मैंने उसको मनाया। आपको ये हर वर्ड तो लगाना पड़ेगा ना, आपने मनाया तो किसको मनाया, आपको उसका जिक्र करना पड़ेगा। आपने फोर्स किया तो किसको फोर्स किया, तो ये वाला ऑब्जेक्ट तो आपको लगाना है। उसके बाद जो आप पर्पस दिखाते हैं ना कि मैंने मनाया तो क्यों मनाया, कारण जब दिखाएंगे, पर्पस दिखाएंगे, तो आपको टू के साथ चलना होगा, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाना होगा। यही infinitive है। I persuaded her to spend some time with me, मैंने उसको मनाया कि वो मेरे साथ कुछ समय बिताए। पर्पस क्या था? समय बिताना। ये जो टू स्पेंड है ये infinitive है, infinitive है दोस्तों, ठीक है। हम स्पेंडिंग नहीं कर सकते यहां पर। यू शुड एनकरेज, अब एनकरेज एक शब्द है, अब किसको एनकरेज करेंगे उसका तो जिक्र करेंगे ना कि you should encourage your child, आपको अपने बच्चे को एनकरेज करना चाहिए, बढ़ावा देना चाहिए, क्या करने के लिए? To learn English. अभी जो टू लर्न है ये क्या है जी? पर्पस को दिखा रहा है। इस तरीके से आप यहां पर इस्तेमाल करेंगे, ये infinitive है। क्लियर है जी, समझ में आ रहा है? और इनके साथ आप यही लगाइए। आप ये आपके दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि क्या मैं फॉर लगाकर लर्निंग कर दूं, एनकरेज हिम फॉर लर्निंग, नहीं, इनके साथ फिक्स्ड है जी, आपको infinitive ही लगाना है, infinitive लगाइए। तो ऐसे तमाम वर्ड्स हैं, देख लीजिए। ऑब्लाइज है, ही ऑब्लाइज्ड मी, क्या करने के लिए ऑब्लाइज किया? टू राइट अ लेटर, एक लेटर लिखने के लिए उसने मुझे एक तरीके से बाधित कर दिया। She wants to meet me, want के साथ कई बार मी हिम नहीं लगा के ऐसे भी कह देते कि she wants to meet me, वो चाहती है मुझसे मिलना। मैं वांट को ऐसे भी कह सकता हूं कि she wants, मैं मी लगा दूं, she wants me to make tea, वो चाहती कि मैं चाय बनाऊं। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। ये टू मेक क्या है? infinitive है। यहाँ जो टू मीट है वो क्या है? infinitive है। क्लियर है? उसी तरीके से अलाउ है, I will not allow you, मैं आपको अलाउ नहीं करूंगा। क्या पर्पस है, क्या नहीं करने के लिए अलाउ करोगे? टू डांस। ये जो टू डांस है क्या है? infinitive है। तो ये list है। उसके बाद बहुत सारे हैं, asked was, she asked me to make tea, उसने मुझे चाय बनाने को कहा, ये सब infinitive आता है।
तमाम तरह के list मैंने लिखे हुए हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। कुछ एडजेक्टिव्स भी आते हैं, जैसे एबल है, अनेबल है, एंग्शियस है, लाइकली है, एक्साइटेड, ऐसे तमाम list है, आपको याद करना होगा। तो आप उसके साथ infinitive लगाओगे। जैसे I am able आपने बोला, I am able, मैं योग्य हूं, क्या करने के योग्य हूं, तो टू लगाना पड़ेगा, टू लिफ्ट दिस वेट, इस वजन को उठाने के योग्य हूं। आप ऐसे नहीं कि आप कोई प्रेपोजिशन फॉर लगा दो और आईएनजी लगा दो, I am able for lifting, वो सब नहीं चलता है, आपको रटना पड़ेगा। ठीक है जी। ही इज अनेबल, अनेबल के बाद भी देख रहे हो टू डू, ये टू डू क्या है, infinitive ही तो है। ये टू लिफ्ट क्या है, infinitive ही तो है। ये ये फर्क है। जिन्होंने पूछा है ना कि infinitive gerund में क्या फर्क है, सब्जेक्ट के रूप में कोई फर्क नहीं था, ऑब्जेक्ट की तरफ पूरा आपको फर्क दिखाई दे रहा है। ये आप इसको आपको पालन करना पड़ेगा, उन वर्ब्स को रटना होगा कि अच्छा ये जो वर्ब्स हैं इनके साथ आंख बंद करके infinitive लगाओ, इन वर्ब्स के साथ भैया क्या लगाओ, gerund लगाओ, और कुछ ऐसे वर्ब्स है कि भैया दोनों लगाओ, मतलब बदल जाएगा। ये है anxious, I am anxious to know, जानने के लिए बे-, बेचैन हूं मैं, तो टू नो infinitive है। He is likely to come, तो ये लाइकली आपका एडजेक्टिव है, ये टू कम क्या है, टू कम आपका infinitive है, संभावना है आने का। I am excited, मैं एक्साइटेड हूं, क्या करने के लिए, टू बाई, तो टू बाई क्या है, infinitive है। हो गया जी। तो ये थे आपके infinitive को अट्रैक्ट करने वाले वर्ड्स, और न जाने और कितने ऐसे वर्ड्स होते हैं, पूरी list आपको कहीं से निकालना पड़ेगा, कोई ऐसी किताब हो मार्केट में जिसमें सब लिखा हो। जो मेरे पास थे मैंने आपको दे दिए, आप स्क्रीनशॉट अभी ले लेना कुछ देर में। उसके बाद आता है कि कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो सिर्फ gerund को अट्रैक्ट करते हैं, gerund को, यानी कि जैसे आप वहां पर gerund नहीं लगा सकते थे तो यहां देख लीजिए, जैसे एंजॉय एक वर्ड है, अब एंजॉय gerund को अट्रैक्ट करता है, जैसे I don't enjoy, मैं एंजॉय नहीं करता हूं। एंजॉय व्हाट, क्या एंजॉय नहीं करता हूं, तो टॉकिंग टू हर। अभी टॉकिंग क्या है, ये है gerund, काम क्या कर रहा है, ये ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, ऑब्जेक्ट है, आई सब्जेक्ट है, एंजॉय वर्ब, इस वर्ब का object talking, I don't enjoy, I don't enjoy coming here, I don't enjoy talking to her. तो जैसे infinitive में काम अभी पूरा नहीं हुआ है, है ना, कि अभी भी काम हुआ नहीं, होना बाकी है, तो gerund में क्या होता है, gerund में होता है, ध्यान दीजिएगा, gerund में आपको ज्यादातर ऐसा मतलब मिलेगा कि जैसे पहले से काम चल रहा था, जैसे आपने बोला कि I don't enjoy talking to her, यानी कि, यानी कि आप उससे बात करते थे, अभी बात करना बाकी नहीं है, आप बात करते आ रहे हैं, लेकिन आप उससे बात करना एंजॉय नहीं करते। जब जब आप बात करते हैं ना, आपको अच्छा नहीं लगता है। तो यहां पर ये जो टॉकिंग आप देख रहे हैं, ये किसी पर्पस को नहीं दिखा रहा है, किसी आने वाले काम को आप करेंगे, अब तक हुआ नहीं है, ऐसा नहीं दिखा रहा है, वो infinitive दिखाता है। ये अंतर है infinitive और gerund में। gerund तो दिखाता है कि जो हो रहा है पहले से, अब आप उसको एंजॉय नहीं करते हैं, आप उसको नफरत करते हैं, आप उसको लाइक करते हैं, जो चल रहा है पहले से, इसको दिखाता है gerund. जैसे she avoids arguing with me, अब वो मुझसे बहस करना अवॉइड करती है, यानी कि अभी बहस करेगी फ्यूचर में ऐसा नहीं है, बहस जब जब होता है हमारा तो वो नहीं चाहती कि बहस हो, वो इन बहसों को अवॉइड करती, यानी कि अभी बहस होना बाकी नहीं है, इस वो बहस चाहती ही नहीं है। हमारे बीच कभी ना कभी बहस हुई होगी, अब वो इन बहस को अवॉइड करती रहती, ये फीलिंग देता है। I hate spending time with her, मैं नफरत करता हूं उसके साथ समय बिताना, यानी कि मुझे पसंद नहीं है। मुझे क्या पसंद नहीं, अभी कुछ होना बाकी नहीं है, मुझे पसंद नहीं है जो पहले से हो रहा है, उसके साथ समय मैं बिताता आ रहा हूं, लेकिन अब मुझे समय बिताना अच्छा नहीं लगता उसके साथ। I just don't like spending time, I hate, इस तरीके से करेंगे। जैसे कि she doesn't mind, अब माइंड एक वर्ड है, माइंड के साथ आपको आईएनजी लगाना है कि she doesn't mind, वो माइंड नहीं करती। क्या माइंड नहीं करती है? क्लीनिंग द रूम, कमरे को साफ करने को माइंड नहीं करती। ऐसा नहीं कि वो कमरे को अभी साफ करेगी बाकी है, बाकी को नहीं दिखा रहा है। जब जब वो कमरे को साफ करती है वो माइंड नहीं करती है। तो यहाँ gerund का मतलब होता है कि जो पहले से चल रहा है उसको आप अवॉइड कर रहे हैं, उसको आप एंजॉय कर रहे हैं, उसको आप पसंद करते हैं नापसंद करते हैं, वो दिखाने के लिए, ठीक है। ऐसे denied, he denied stealing money, ऐसा नहीं कि पैसे अब चुराएगा, पैसे वैसे चुराने का काम हो गया, लेकिन अब उसने मना कर दिया चुराने, चुराने से, यानी कि उसने ये मना कर दिया कि मैंने नहीं चुराया। ऐसा नहीं कि उसके पास कोई ऑफर आया होगा कि चुराओगे, फिर वहां डिनाई की जगह रिफ्यूज हो जाता, और रिफ्यूज के साथ टू आता है, infinitive आता है। देख रहे हो, रिफ्यूज के साथ infinitive है, डिनाई के साथ gerund है, इतना फर्क है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो जिनमें आप infinitive भी लगा लो, gerund भी लगा लो, लेकिन मतलब बदलता चला जाएगा। कैसे देख लीजिए, infinitive and gerund बोथ। जैसे वर्ड है स्टॉप, वर्ड है रिमेंबर, फॉरगेट, लाइक, लव। यानी कि अगर मैं स्टॉप बोलूं तो स्टॉप के साथ मैं infinitive भी लगा सकता हूं और gerund भी लगा सकता हूं। जैसे कि I stopped to drink water. अब यहां स्टॉप का मतलब है कि मैं रुक गया, रुक गया क्या करने को रुका, पर्पस क्या था, टू ड्रिंक वाटर, पानी पीने के लिए मैं रुक गया, यानी कि मैंने पानी पिया नहीं था, मेरा पानी पीना अभी बाकी था, मैं रुका। मैं क्यों रुका? ताकि मैं पानी पी सकूं। ये infinitive है, इसका ये मतलब है। अगर आपने टू ड्रिंक नहीं लगाया, आपने ड्रिंकिंग लगा दिया कि आई स्टॉप्ड ड्रिंकिंग वाटर, तो दोनों अलाउड तो है, मतलब बदल जाएगा। यहां स्टॉप का मतलब है कि मैंने रोक दिया, मैं खुद रुका नहीं, मैंने स्टॉप कर दिया। किस चीज को स्टॉप कर दिया? जो पहले से होता आ रहा था। मेरा पानी पीना तो चल ही रहा था, लेकिन मैंने पानी पीना छोड़ दिया, रोक दिया।
I stopped talking to her, मैं बातें हमारी चल रही थी लेकिन उससे बात करना ड्रॉप कर दिया, छोड़ दिया। यहां पर देख रहे मतलब कैसे बदल गया है। वर्ब हमारा स्टॉप है, infinitive करेंगे तो अभी हुआ नहीं है, होना बाकी है, आप रुक गए ताकि आप करें। और अगर आप gerund लगाएंगे तो आपने ये जो चल रहा था ना इसको स्टॉप कर दिया, रोक दिया। ये फर्क है। रिमेंबर को देखिए, I remembered, I remembered मुझे याद था, टू गो there यानी कि वहां जाना मुझे याद था, मैं भूला नहीं था। मुझे एक मिला था कि आपको वहां जाना है, अभी मैं गया भी नहीं था, तो मुझे याद था कि मुझे वहां जाना है, ठीक है। I remembered going there. अब रिमेंबर्ड गोइंग there का मतलब क्या है? यानी कि मैं वहां चला गया, वो जाना, मैं वहां गया तो मैं कोई भूल नहीं गया कि मैं वहां गया था। उसका जाना, जब जा हुआ कर मैं आ गया तो मुझे याद था कि मैं वहां गया था। आई रिमेंबर्ड गोइंग there. जैसे मुझे अभी याद है वहां जाना, आई रिमेंबर गोइंग there, मुझे याद है। क्या याद है? कि मैं वहां गया था, यानी कि I remember, मुझे याद है गोइंग there. इसका ये, ये मतलब नहीं कि अभी मैं गया नहीं हूं, जाऊंगा। अरे मैं चला गया, चला, ज-, चला गया, उस, वो जो मैं गया ना, वो जो प्रोसेस हुआ वो सब मुझको याद है। I remember going there. I remember locking the door, यानी कि मैंने दरवाजे को बंद किया तो मुझे याद है। लेकिन I, I remember to lock the door, मुझे याद है कि मैं दरवाजा बंद करूंगा, अभी किया नहीं है। तो टू लॉक और लॉकिंग दोनों ही रिमेंबर के साथ आ रहा है। फर्क क्या है? टू आ रहा है तो अभी किया नहीं है, करूंगा। और अगर लॉकिंग आ रहा है तो मैंने लॉक वो कर दिया, बट मुझको याद है, भूल नहीं गया कि मैंने लॉक किया था, याद है मुझे सब। ये फर्क है, ठीक है जी। <clears throat> Forget है, जैसे कि I forgot to open the door. Forgot to open का मतलब है कि भूल गया खोलना, यानी कि खोलने का काम मिला था लेकिन मैं भूल गया, मैंने खोला ही नहीं। <laughs> खोलना था, खोलना बाकी था, मैं भूल गया खोलना, नहीं खोला। I forgot opening the door. अब इसका क्या मतलब है? ओपनिंग लग गया, क्या अभी भी खोलना भूल गया? नहीं, मैंने खोला लेकिन मुझे, मुझे ये याद नहीं कि मैंने कब खोला था। मैंने खोल दिया होगा बट I forgot opening, मुझे बिल्कुल याद नहीं कि मैंने खोला था कि नहीं खोला था। ये वाले फीलिंग रहता है। I forgot to talk to him, यानी कि उससे बात ही नहीं किया, भूल गया बात करना। किसी ने बोला था बात कर लियो, but I forgot, I forgot to talk to him, I forgot to go there, मैं वहां जाना भूल गया। लेकिन I forgot talking to him, मैं भूल गया कि मैंने बात भी की थी, कुछ याद नहीं आ रहा है, शायद की होगी। ये फीलिंग देता है। तो मतलब बदल जाते हैं। मैं आपको एक बुक है, आपको पता ही कि मैं ज़्यादातर इंडियन राइटर्स नहीं पढ़ता हूँ, फॉरेन वालों को ही पढ़ता हूँ, क्योंकि सिचुएशनल इंग्लिश वो हिंदी नहीं जानते हैं, वो ताते के चक्कर में नहीं पढ़ते, इसलिए। ये एक माइकल सॉन की बुक है। <clears throat> यहाँ भी देखिए कुछ लिखा हुआ है, तो जहां से भी आपको बेनिफिट मिले आप देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आईएनजी फॉर्म्स है जो कुछ वर्ब्स के साथ आते हैं, इसने भी लिखा हुआ है verbs that can be followed by ING forms. ऐसे वर्ब्स हैं। अब देखो आखिर जो अंग्रेज है वो भी list लेके घूम रहे हैं कि भैया वो list के साथ चलोगे तभी पता चलेगा कि इनके साथ आईएनजी लगेगा कि टू प्लस we one लगेगा। लिखा है कि after some verbs we can use an ING form, यानी कि gerund साफ लिखा हुआ है। कुछ वर्ब्स के बाद हम gerund यूज करेंगे, but not normally an infinitive. लेकिन हम infinitive यूज नहीं करेंगे, हम टू प्लस we one use नहीं करेंगे। जैसे इन्होंने एक वर्ड लिखा है एंजॉय, देख लीजिए, I enjoy travelling, और साफ साफ मना किया है कि आप ऐसे नहीं कह सकते कि I enjoy to travel. अगर आप कहते हैं ना you know I enjoy to travel, spoken English में आप जुगाड़ करके काम तो चला रहे हैं बॉस, पर ये गलत है। आपको बोलना है कि I enjoy travelling, यानी कि आप एंजॉय करते, जब जब आप ट्रैवल करते हैं तब तब आप एंजॉय करते हैं, उस प्रोसेस को आप एंजॉय करते हैं। होना बाकी है ऐसा नहीं, वो जब जब होता है तब तब आप एंजॉय करते हैं। ओके, जैसे यहां लिखा है कि he has finished, अब फिनिश्ड के बाद यहां टू नहीं लगाया है, he has finished mending the car, यानी कि कार को जो मेंड करना था, सही करना था, उस काम को उसने फिनिश कर लिया है। यहां आप ऐसे नहीं कह सकते कि he has finished to mend the car, जी नहीं, फिनिश्ड कर लिया। क्या फिनिश कर लिया? कार मेंडिंग जो था वो फिनिश्ड कर लिया है। देख लीजिए साफ, ये अंग्रेज राइटर है, इसकी देख लीजिए किताब। She has given up smoking, जैसे गिव अप होता है फ्रेजल वर्ब, उसने छोड़ दिया है, क्या छोड़ दिया? स्मोकिंग। अब यहां पर आपने gerund लगाया, आप ऐसे नहीं कह सकते कि she has given up to smoke, ऐसा नहीं कह सकते, क्योंकि टू हमें हमेशा पर्पस को दिखाता है जो हुआ नहीं है, अभी होना बाकी है। gerund बाकी को नहीं दिखाता, gerund दिखाता है कि जो चल रहा है, जो चलता आ रहा है, जो आप करते आ रहे हो, वो आपने फिनिश कर लिया, वो आप एंजॉय करते हो, वो आप हेट करते हो। ये बहुत सारा है। अब इस पे देख रहे पूरा इन्होंने एक list रखा हुआ है यहाँ पर जो आईएनजी में लगता है, जैसे admit, appreciate, avoid, burst out, consider, इतने सारे हैं। डिले, डिनाई, डिनाई था मैंने बता ही दिया था आपको, फिनिश है, फॉरगिव है, फील लाइक, फील लाइक तो आपको पता है ना कि I don't feel like eating. जैसे माइंड देखिए, I don't mind opening the door, तो कुछ तो आपको पहले से पता ही होंगे, बहुत सारे हैं यार। Excuse, enjoy, I enjoy coming here, I dislike going there, give up, तमाम तरह की ये वर्ड्स हैं। ऐसे डिसलाइक के बाद यहाँ लिखा है ना कि I dislike people, ऐसे भी लिखा है कि आप वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट लगाओ, उसके बाद आप gerund लगा दो, जैसे कि I dislike people. अब ये आई सब्जेक्ट है, डिसलाइक वर्ब है, वर्ब के बाद पीपल ऑब्जेक्ट है, लेकिन इसके बाद हम टू नहीं लगाएंगे, हम gerund लगा देंगे।
जैसे उसमें क्या था पहले वाले में कि आई वांट यू था ना, टू कुक फूड, मैं चाहता हूं कि तुम खाना पकाओ। हम ऐसे नहीं कह सकते I want you cooking food, ऐसा नहीं कह सकते। यहां पर कह सकते हैं ये, ये कुछ ऐसे list है जिनके साथ आपको ऑब्जेक्ट आएगा, बट उसके बाद जब आप लगाएंगे वो gerund होगा। ऐसे आई डिसलाइक पीपल, मैं, मुझे लोग पसंद नहीं है। क्या करते हुए लोग? Telling me what to think, जो लोग मुझे ये कहते हैं कि क्या सोचना है, इस तरह के लोग पसंद नहीं है। I can't imagine him working in an office, मैं उसको इमेजिन भी नहीं कर सकता ऑफिस में काम करते हुए। देख रहे हैं साफ। Nobody can stop him doing what he wants, nobody can stop him doing, कोई भी उसको रोक नहीं सकता है वो करते हुए what he want, जो करना चाहता है। लगता है कि, अ, रिकॉर्डिंग बंद हो गई है। सो गाइस शायद आप मुझे नहीं देख पा रहे, रिकॉर्डिंग बंद हो गई है। तो यही था। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पता ही नहीं चला रिकॉर्डिंग कब बंद हो गई। एनीवेज आप कैसे लेंगे स्क्रीनशॉट देख लेते हैं। ऐसे आपको दिखाई देगा, हाँ ये लेकर देखिए, पहले ले लीजिए। ओके, अब ये बस जरा सा इसको ले लीजिए, ठीक है। Okay guys, thank you very much everybody, see you in another episode. Thank you guys.